सब्सक्राइब कीजिए Indian Tailoring को और घंटी पर दबाएं हमारी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज मैं आपको बताऊंगी ब्लाउज के पीछे की बैक डिजाइन। तो इसमें हम आपको दो चीज़ बताएंगे, जैसे चौखुटा गला कैसे बनाते हैं। तो पहले हम चौखुटा गला बनाएंगे, उसके बाद हम उसमें डिजाइन बनाएंगे। तो यहाँ से जैसे हमें गले की चौड़ाई लेनी है तो हम 2.5 इंच की लेंगे। अगर आप 3 इंच की लेना चाहें तो 3 इंच की भी ले सकते हैं, लेकिन चेस्ट ज़्यादा होनी चाहिए। 40 चेस्ट है तो आप 3 इंच की चौड़ाई ले सकते हैं। अगर आपकी 36 चेस्ट है तो आप 2.5 इंच की, अगर 32 चेस्ट है तो आप 2.5 इंच की ही चौड़ाई लेंगे यहाँ से। अगर आपकी 40 चेस्ट है तो आप 3 इंच की चौड़ाई ले सकते हैं। अब उसके बाद हम गले की लंबाई लेंगे, जैसे हम कितनी लंबाई रखना चाहते हैं गले की, तो हम यहाँ पे 10 इंच की लंबाई रखना चाहते हैं या 9 इंच की, उतना हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे। तो ऊपर की साइड हमने 2.5 इंच लिया है, तो नीचे की साइड हम यहाँ पे भी 2.5 इंच ही लेंगे चौखुटे गले के लिए। और इसको हम इस तरीके से सीधा चौखुटा गला बनाएंगे। अब जैसे हम पे कपड़ा नहीं है और इसी गले में से हमें पट्टी निकालनी है चौखुटे गले के लिए, क्योंकि अस्तर या कपड़ा हमारा उतना ही आता है जितना ब्लाउज का पीस है, उसी में से हमें गले की डिजाइन भी बनानी है और ब्लाउज भी बनाना है। तो ये जैसे हमारी यहाँ से पट्टी निकली है, तो इसी के नाप की हम पट्टी निकालेंगे 1-1 इंच की चौड़ाई की। यहाँ से हम 1-1 इंच की चौड़ाई लेंगे या 1.5 इंच की चौड़ाई लेंगे, तो हम 1 इंच की चौड़ाई ले रहे हैं। अब ये तो हमारी लंबाई हो गई चौखुटे गले की इस तरीके से। अब हमें यहाँ पे चौड़ाई रखनी है, तो इसके लिए हमें कपड़े को डबल रखना है इस तरीके से। यहाँ से हम इसको डबल रखेंगे। डबल रखने के बाद जैसे हमें सिलाई इसको जोड़ने के लिए कितना कपड़ा चाहिए, यहाँ तक तो हमारा सिलाई में चला जाएगा। उसके बाद ये कपड़ा बचा हुआ है, इसको हमें इसके बराबर यहाँ से निशान लगाना है। तो यहाँ पे हमारा ये आधा इंच का कपड़ा ज़्यादा है, तो इसकी हम कटिंग करेंगे। अब ये चौड़ी वाली जो पट्टी है इसके ऊपर हम ये पट्टी को जोड़ेंगे।
अब इसके बाद हम इसको खोलेंगे और यहाँ से हमें ये हमारा जो कुन्ना है यहाँ से हमें इसको जोड़ना है। पहले हम यहाँ पे सीधी सिलाई लगाएंगे ऊपर से इस तरीके से। सीधी सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे हम सुई को अंदर की साइड ही रखेंगे। फिर अंदर की साइड रखने के बाद इसको इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। फिर सुई को अंदर की साइड, फिर इसको घुमा के यहाँ पे हमें सीधी सिलाई लगानी है। अब सुई को अंदर की साइड ही रखा है हमने। अब इसको घुमाएंगे। अब अंदर की साइड सुई को रखा है, फिर इसको घुमाएंगे। अब हम यहाँ पे कैंची का कट लगा लेंगे। ये हमारी जो कुन्नी है, अब ये हमारी जो कुन्नी है यहाँ पे हम कैंची का कट लगा लेंगे। उतना कट लगाना है हमारा हमें कि हमारी सिलाई नहीं कटे। और ये जो कपड़ा ज़्यादा है उसको काट लेंगे। अब इसके बाद हम इसको देखेंगे अंदर की साइड बराबर जा रहा है, सही है। अगर यहाँ पे सही से कट लगा हुआ होगा तो आप चौखुटा गला अंदर की साइड बराबर दबा सकते हैं। इसके बाद इसको अंदर की साइड दबाना है। यहाँ पे सही से हमने कैंची का कट लगाया है तो ये हमारा बिल्कुल सही चौखुटा गला बना है। यहाँ पे हमें कट सही से लगाना है जिससे हमारा अंदर की साइड कपड़ा दब जाए। अभी हमारा चौखुटा गला बन गया है। अब हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। जैसे हमें डिज़ाइन बनानी है, अब इसमें से हम 1.5 इंच की चौड़ाई रखेंगे टुकड़ों की। अब ये टुकड़ों को हम तिरछा करेंगे इस तरीके से। अब जैसे हमारी ये साड़ी का बॉर्डर है उसी कलर का हमने कपड़ा लिया है डिज़ाइन के लिए, तो इसको हम इस तरीके से अंदर की साइड दबाएंगे।
अब ये चौकुटा गला हमारा यहाँ से लंबाई के बाद हम इसको घुमा लेंगे। अब इसके बाद हम इसके ऊपर लेस लगाएंगे। अब इसके ऊपर हम लेस लगाएंगे यहाँ से। चौकुटे गले में डिजाइन बन गई है और ये बन गई हमारे ब्लाउज की पीछे की बैक डिजाइन। अगर आप लंबाई ज़्यादा करना चाहें तो लंबाई भी ज़्यादा कर सकते हैं और सिंपल रखना चाहें तो चौकुटा गला इसी तरीके से बनाया जाता है। अगर आप बुकरम का बनाना चाहें तो बुकरम का भी बना सकते हैं। तो ये बन गई हमारे ब्लाउज की पीछे की बैक डिजाइन। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।